नमस्कार दोस्तों चंदन जी टिक्निकल में आपका स्वागत है मैं हूं चंदन गुमर दोस्तों आज हम बात करेंगे जो हमारा memory card है हमारा जो SD card है ठीक है या तो हमारा जो pen drive है उस pen drive का data या हमारा लोग होते ना उसका miss use कर सकते हैं ठीक है तो उस data को हम कैसे secure करेंगे बहुत सरा ऐसे application आता है बहुत सरा ऐसे software आता है जिसमें क्या होता है वह सारा को हम password डालके जो हमारा memory card को log कर देते हैं log करने के बाद क्या होता है कुछ time तक तो वह secure रहता है बाद में उसको decode कर दिया जाता है बाद में उसको खोल भी सकते हैं लेकिन दोस्तों मैं आज आपको ऐसा process के बारे में बताऊंगा जिसमें कि राककाश वीडियो में आपको सारा चीज़ जो है कैसे करें क्या होगा की कीज की सका जरूरत होगी आपको उसका बाद करेंगे लेकर Ф प्रिंट राएगे तो उसको हम सेप और सिक्योर कैसे करेंगे सिक्योर मतलब हमारा ऐसे एक स्ट्रोंग पासवर्ड लगा देंगे जिसको कि हम खुद भी पासवर्ड भूल गए तो हम उसको नहीं कोल बाएंगे तो आप समझ लिजे इस तरह का वह पासवर्ड है तो उसके ल पर एक वीडियो है जो की इंक्रिप्शन के बारे में ये क्या है कैसे काम करता ये उसके बारे में वीडियो है आप नहीं लेखे हैं तो एक बर जाके उसको चेक करते हैं ठीक Balance ना क्रणे के द'ंक जले जाना पड़ेगाوس यह encryption जो है लिखा होगा नॉर्मली तो यह मैं आपको दो है screenshot साइट में दिखा रहा हूं देखिए जो कैसे कैसे दीखे रहा है आपको कहा कहा है ठीक है उहाँ पर जो mark में ने कर दिया यह सारा चीजे तो आपको बताओं दोस्तों यह encryption आपको करने के बाद अपको क्या होगा encrypt आप जब भी करेंगे तो उहां पर आपको पहले रिंकृट करने के पहले एक पॉए पास्वार मांगेगा ठीक है उस पास्वार को आपको देने के बाद यह password पास्वार आपको ध्यां फोन पे वो जो memory card है वो काम करेगा लेकिन आप दूसरे किसी भी device में आप समझ लेजिए आपका card reader यूज़ करके आपका computer में यूज़ कर रहे हैं या आपका laptop में यूज़ कर रहे हैं या कोई दूसरे phone पर यूज़ कर रहे हैं तो वो बिलकुल भी उहां पर show ही नहीं करेग और यह decrypt का option है आप जभी इंक्रिप्ट करेंगे उसके बाद ही यह decrypt का option है ओ आएका नहीं तो नहीं आएका और इंक्रिप्ट करने के बाद यह होता क्या है दोस्तों समझ लेए आपके पास एक photo है या आपका song है एक movie पढ़ा हो मतलब एक video file पढ़ा हुआ है तो उसको video file है आप देख रहे है जो कि video file में क्या होता है नॉर्माली जो होता है MP4 होता है AVI होता है ठीक है तो बड़े बड़े अलग-अलग formats होते है या जो अपना audio file होता है वो क्या होता है wave format में होता है या तो MP3 format में होता है तो यह सारा चीज को वो एक जो है एक coding में convert कर देता ह जैसे हमारा text होता है नॉटपेड में हम text कुछ लिखते है ठीक है .txt file होती है तो उस तरह का एक वो code में convert कर देता है जो code की आप खुद भी नहीं पड़ पाते है या जो बड़े-बड़े hackers होते हैं वो भी नहीं पड़ पते है और उसको hack नहीं कर पाते है without password आप आपका memory card को खोनी नहीं पाएंगे तो यह मुझे लगता है परसनाल दोस्तों यह सबसे जो बेस्ट है आपका memory card को secure करने के लिए आपका password डाल दो बज़ आपका memory card safe है आप कहीं पर भी हो जाया या कहीं पर खो जाया आपको कोई डर नहीं है आपका data कहीं पर कोई नहीं लिक पर प आपका memory card है उसको आपके से safe कर सकते हैं दूसरे सही को सेपसे आसक्ते आपका memory card को थिक मेसें जोनाय को थीकिए नहीं मिलते हैं ठोड़ेसे सिभैंश को प्र्थि और देखने के लिए फिर सब लग आए तो आप तो वीडियो को देखने को तुम्रें हो थे देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए इतना ही दुस्तों नेक्स वीडियों मिलते हैं वीडियो को देखने के लिए बहुत धन्यवाद जाहे हैं